Hello friends, welcome to crazy GK trick. Daily current affairs session में आप सभी का मैं स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज है 28 जून 2022 और आज से संबंधित जितनी भी महत्वपूर्ण घटनाएं होने वाली है उसे मैं आपके लिए डिस्कस करूंगा। ये करंट अफेयर भारत के किसी भी एग्जाम के लिए जरूरी है, तो पूरे सेशन को बहुत ही मन लगा करके एंजॉय करते हुए पढ़िए। दोस्तों, लास्ट में मैं आपसे कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस करूंगा जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स पर देना है। यदि आप इसका पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हैं तो आपको Root Application को डाउनलोड करना पड़ेगा। इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। साथ में दोस्तों मैं आपको बता दूं, एक और लिंक है टेलीग्राम की, जहां पर आपको डेली क्विज मिलेगा। डेली रात को 10 बजे आपको डेली क्विज मिलेगा। साथ में क्विज हमारे Root Application पर भी मिलेगा। देखिए फ्रेंड्स, आज का सबसे पहला इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स आप सभी के सामने रहा। हाल ही में सीबीडीटी के नए चेयरमैन कौन बने हैं? Who has become the new chairman of CBDT? Important question है फ्रेंड्स, ध्यान से सुनिएगा। तो इसका सही उत्तर है नितिन गुप्ता। क्या नाम है इनका? नितिन गुप्ता। सबसे पहले देखिए यहाँ पे लिखा हुआ सीबीडीटी। तो सीबीडीटी का फुल फॉर्म क्या है ये जान लीजिए। तो सीबीडीटी का फुल फॉर्म है central board of direct taxes. इसका क्या फुल फॉर्म है? Central board of direct taxes. दोस्तों, नितिन गुप्ता 1986 बैच के आईआरएस ऑफिसर हैं। ये कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया के डीजी के रूप में काम कर चुके हैं। देखिए फ्रेंड्स, सीबीडीटी किस मंत्रालय के अंतर्गत आता है? तो सीबीडीटी फाइनेंस मिनिस्ट्री के अंतर्गत आता है और ये फाइनेंस मिनिस्ट्री में राजस्व विभाग का एक हिस्सा है। इसका क्या काम है भारत में? तो भारत में जितने प्रकार के डायरेक्ट टैक्स होते हैं उनके लिए पॉलिसी मेकिंग का काम करना और योजनाओं के लिए आवश्यक जो भी स्कीम्स हैं उसके लिए इनपुट्स प्रदान करना, उसके लिए इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन देना। यह आयकर विभाग के माध्यम से डायरेक्ट टैक्स कानूनों के प्रशासन के लिए जिम्मेदार होता है। सीबीडीटी को राजस्व बोर्ड अधिनियम 1963 से अधिकार से प्राप्त हुआ है। देखिए सीबीडीटी की स्थापना कब हुई है? 1964 में सीबीडीटी की स्थापना हुई है। इसका हेडक्वार्टर कहां पर है? इसका हेडक्वार्टर है दिल्ली में। दोस्तों, इनकी कितनी सैलरी है? तो इनकी सैलरी है दो लाख पच्चीस हजार रुपए। चलिए दोस्तों, चलते हैं दूसरे महत्वपूर्ण प्रश्न की ओर। तो दूसरा महत्वपूर्ण प्रश्न आप सभी के सामने रहा। हाल ही में भारतीय महिला डिस्कस थ्रोअर नवजीत ढिल्लों ने कोसानोव मेमोरियल 2022 एथलेटिक्स मीट में कौन सा मेडल जीता है? Which medal has been won by Indian female discus thrower Navjeet Dhillon at the Kosanov Memorial 2022 athletics meet? देखिए friends, second important current affairs आप सभी के सामने रहा। भारतीय महिला डिस्कस थ्रोअर नवजीत ढिल्लों ने कोसानोव मेमोरियल 2022 एथलेटिक्स मीट में कौन सा मेडल जीता है? तो दोस्तों इन्होंने गोल्ड मेडल जीता है, इन्होंने स्वर्ण पदक जीता है। दोस्तों इसका आयोजन कहां पर किया जा रहा है? कजाकिस्तान के अल्माटी में कोसानोव मेमोरियल 2022 का आयोजन किया जा रहा है। दोस्तों ढिल्लों ने छप्पन दशमलव चौबीस मीटर की दूरी प्राप्त करके गोल्ड मेडल को हासिल किया है। 2022 के राष्ट्रमंडल खेलों के लिए टीम में भी इन्हें शामिल किया गया है। अब दोस्तों यहाँ पे कॉमनवेल्थ की बात आ रही है तो आइए जान लेते हैं कॉमनवेल्थ से रिलेटेड सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स। दोस्तों कॉमनवेल्थ गेम्स की शुरुआत सबसे पहले कब हुई थी? तो कॉमनवेल्थ गेम्स की शुरुआत सबसे पहले 1930 में हुई थी। कहां पर? कनाडा में इसकी शुरुआत हुई थी। कहां पर? कनाडा में इसकी शुरुआत हुई थी। 2022 का कॉमनवेल्थ गेम्स कहां पर हो रहा है? देखिए 2022 में 22वां कॉमनवेल्थ गेम्स हो रहा है। कहां पर? इंग्लैंड में बर्मिंघम में। ये कब से शुरू होगा? ये 27 जुलाई से शुरू हो रहा है। कब से शुरू हो रहा है? 27 जुलाई से। अगर आपसे पूछा जाए कि 2018 में कॉमनवेल्थ गेम्स कब हुए थे, तो 2018 में कॉमनवेल्थ गेम्स कहां पर हुआ था? तो इसका आयोजन ऑस्ट्रेलिया में हुआ था। कहां पर हुआ था? ऑस्ट्रेलिया में। हर चार साल में कॉमनवेल्थ गेम्स का आयोजन किया जाता है। चलिए मित्रों चलते हैं थर्ड इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स की ओर। हाल ही में किस देश की सुप्रीम कोर्ट ने एक महिला के गर्भपात के संवैधानिक अधिकार को मान्यता देने वाले 50 साल पुराने फैसले को पलट दिया है? Which country Supreme Court has overturned a 50 year old decision recognizing a women's constitutional right to abortion? तो दोस्तों इसका सही उत्तर है अमेरिका। महिला के गर्भपात के संवैधानिक अधिकार को मान्यता देने वाले 50 साल पुराने फैसले को पलट दिया है। अब दोस्तों अमेरिका में महिलाओं के लिए गर्भपात एबॉर्शन फिर से गैर कानूनी हो गया है। अमेरिका में हर राज्य को तो ये छूट दी गई है कि वो गर्भपात को लेकर के अपने अलग-अलग रूल्स बना सकते हैं, लेकिन इन्हें कानूनी मान्यता नहीं दी जाएगी। दोस्तों 50 साल पहले अमेरिका के कई राज्यों में गर्भपात कराना गैर कानूनी माना जाता था। ऐसे करने वाले लोगों के खिलाफ कड़े एक्शन लिए जाते थे। दोस्तों 50 साल पहले दिया गया था गर्भपात का अधिकार। एबॉर्शन को कानूनी मान्यता की मांग सबसे पहले इसका मामला उठा था 1969 में। दोस्तों अदालत ने अपने करीब 50 साल के बाद अपने ही फैसले को पलट दिया है। दोस्तों इसके पीछे रीजन क्या है कि सुप्रीम कोर्ट ने अमेरिका में एबॉर्शन को इलीगल घोषित किया है। बीते कुछ सालों में गर्भपात के मामलों में बढ़ोतरी देखी गई है। एक गुट्टमाकर इंस्टीट्यूट की रिपोर्ट है, इसके अनुसार 2020 में अमेरिका में नौ लाख तीस हजार से अधिक गर्भपात के मामले सामने आए हैं, जबकि 2017 में इसकी संख्या eight lakh sixty two thousand थी। इतनी मात्रा में गर्भपात हो रहे हैं, इस वजह से गर्भपात को इलीगल घोषित कर दिया है सुप्रीम कोर्ट ने।
आइए दोस्तों चलते हैं नेक्स्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स की ओर। हाल ही में 20 से लेकर 25 जून 2022 के बीच Commonwealth heads of government meeting कहां पर आयोजित की गई? Where is Commonwealth heads of government meeting held from 20 to 25 June? तो दोस्तों इसका सही उत्तर है रवांडा। रवांडा में इस मीटिंग का आयोजन किया गया। देखिए इस मीटिंग की थीम क्या है? Delivering a common future, connecting, innovating, transforming. Bharat की तरफ से किसने रिप्रेजेंट किया है? भारत का प्रतिनिधित्व किसने किया है? विदेश मंत्री एस जयशंकर। दोस्तों हाल ही में भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी सेवन की समिट पर गए हैं। कहां पर गए हैं आपको कमेंट बॉक्स पर बताना है, मैंने आपको पढ़ाया था। जी सेवन की समिट पर हाल ही में नरेंद्र मोदी जी कहां पर गए हैं? देखिए फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं, रवांडा जो है पहली बार Commonwealth heads of government meeting की मेजबानी कर रहा है। दोस्तों ये ब्रिटिश उपनिवेश इसका हिस्सा नहीं है, फिर भी रवांडा जो है 2009 में कॉमनवेल्थ में शामिल हुआ। रवांडा का ये कहना है कि इसलिए वो कॉमनवेल्थ गेम्स में शामिल हुआ है, जितनी ज्यादा उसकी मल्टीलेटरल फोरम में वो शामिल होगा उतना ही ज्यादा उस देश की तरक्की होगी। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे कॉमनवेल्थ की बात आ रही है तो कॉमनवेल्थ को हम राष्ट्रमंडल भी कहते हैं, ठीक है। छह महाद्वीपों में फैला हुआ है, इसमें 54 मेंबर्स है और एक प्रकार का ये वॉलेंटरी एसोसिएशन है। कोई भी देश चाहे रहना चाहे या ना रहना चाहे, ये उसके ऊपर डिपेंड करता है। दोस्तों इस संगठन में मोस्टली वो देश शामिल हैं जो पहले ब्रिटेन के उपनिवेश थे। इसका ये मतलब है ब्रिटेन ने इन देशों पर अपना शासन जमाया था। दोस्तों एक कॉमनवेल्थ गेम्स क्यों बनाया गया है, इसका क्या ऑब्जेक्टिव है? देशों के डेमोक्रेसी को मजबूत करना, लैंगिक समानता, अंतर्राष्ट्रीय शांति, इंटरनेशनल पीस और सिक्योरिटी के लिए एक समझौते पर हस्ताक्षर किए गए। दोस्तों यहाँ पे बात हमने रवांडा की की है, तो आइए लोकेशन में देख लेते हैं कि रवांडा कहाँ पर है। तो देखिए रवांडा किस महाद्वीप में है? रवांडा है अफ्रीका महाद्वीप में। रवांडा की कैपिटल क्या है? तो रवांडा की कैपिटल है किगाली। लिख लीजिए आप, इसकी कैपिटल क्या है? किगाली। रवांडा के राष्ट्रपति का क्या नाम है? पाउल कागमे। क्या नाम है इनका? पाउल कागमे। कौन सी मुद्रा का इस्तेमाल किया जाता है रवांडा में? रवांडन फ्रैंक। चलिए दोस्तों अगले महत्वपूर्ण प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। हाल ही में रोनाल्डो सिंह ने एशियन ट्रैक साइकिलिंग चैंपियनशिप 2022 में कौन सा मेडल जीत लिया है? तो दोस्तों रोनाल्डो सिंह ने सिल्वर मेडल जीता है। सिल्वर मेडल किसमें जीता है? एशियन ट्रैक साइकिलिंग चैंपियनशिप में। दोस्तों इस चैंपियनशिप का आयोजन कहां पर किया गया था? तो नई दिल्ली में इस चैंपियनशिप का आयोजन किया गया था। और कौन सा एडिशन था? फोर्टी एडिशन था। इन्होंने सीनियर कैटेगरी में स्प्रिंट स्पर्धा में सिल्वर मेडल जीतकर इतिहास रच दिया है। ये एशियाई ट्रैक चैंपियनशिप में किसी भी भारतीय के द्वारा जीता गया पहला सिल्वर मेडल है। भारतीय साइकिलिंग टीम ने 23 कंबाइंड मेडल के साथ इस अभियान को समाप्त किया और जापान जो था फ्रेंड्स 27 पदक के साथ सबसे ऊपर था।
देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर आज की सबसे पहली नॉलेज फैक्ट्री आने वाली है। मैं आपको बताने वाला हूँ रिसेंट अपॉइंटमेंट्स के बारे में, हाल ही में हुई महत्वपूर्ण नियुक्तियों के बारे में। तो देखिए, हाल ही में मनरेगा के लोकपाल बनाए गए हैं, इनका क्या नाम है? एनजे ओझा। आपको कमेंट बॉक्स पे बताना है कि मनरेगा की शुरुआत कब से हुई है। अगला प्रश्न जो आपसे पूछा जा सकता है, हाल ही में प्रसार भारती के सीईओ किन्हें बनाया गया है? मयंक कुमार अग्रवाल जी को। देखिए फ्रेंड्स, एस एन सुब्रमण्यम को क्या बनाया गया है? एमडी और सीईओ लार्सन एंड टार्बो का। सीएमडी ऑफ आरईसी लिमिटेड किन्हें बनाया गया है? रविंदर सिंह ढिलोन को। देखिए फ्रेंड्स, नेक्स्ट हम बात करेंगे संजीव बजाज की। इन्हें president of confederation of Indian industries में नियुक्ति मिली है। Brand ambassador of Louis Vuitton ये कौन है? दीपिका पादुकोण। आखिरी में हम बात करेंगे राजीव कुमार की, जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर बनाए गए हैं। भारत के किस नंबर के चीफ इलेक्शन कमिश्नर हैं? 25वें। दोस्तों, हाल ही में एक और इंपॉर्टेंट नियुक्ति हुई है, भारतीय थल सेना के अध्यक्ष बनाए गए हैं मनोज पांडे। क्या नाम है इनका? मनोज पांडे। मनोज पांडे भारतीय थल सेना के 29वें थल सेना अध्यक्ष हाल ही में नियुक्त किए गए हैं। चलिए दोस्तों, चलते हैं अगले महत्वपूर्ण प्रश्न की ओर। हाल ही में किस राज्य ने मेडिसेप योजना की शुरुआत की है? दोस्तों, मेडिसेप स्कीम केरला राज्य में शुरू की गई। कहां पर? केरला राज्य में। कब से शुरू की गई है? 1 जुलाई 2022 से राज्य सरकार के सभी एम्प्लॉइज और पेंशनर्स और उनके पात्र परिवार, उनके एलिजिबल फैमिलीज के सदस्यों के लिए मेडिसेप योजना शुरू की गई है। एक प्रकार से सिंपल भाषा में कहें तो ये चिकित्सा बीमा योजना है। यानी फ्रेंड्स, जो एम्प्लॉयज हैं राज्य सरकार के, जो पेंशनर हैं और उनकी फैमिलीज हैं, देखिए फ्रेंड्स, इस योजना में क्या फायदा मिलेगा? हर साल 3 लाख तक के व्यापक कवरेज के साथ कैशलेस चिकित्सा सहायता प्रदान की जाएगी। दोस्तों, आप सभी के लिए एक बिग अनाउंसमेंट है। रजिस्ट्रेशन ओपन कर दिए गए हैं लाइव बैचेस के लिए। लाइव बैचेस कहां पर आपको मिलेगा? Root Application पर। हमारी जो बेस्ट फैकल्टी है आपको लाइव पढ़ाएगी डिफरेंट सब्जेक्ट्स जैसे ज्योग्राफी है, पॉलिटी है, मैथ्स और भी ऐसे पर्टिकुलर सब्जेक्ट आपको हमारे लाइव बैच मिलेंगे Root Application पर। और बहुत सारे एग्जाम्स के कोर्सेज आपको यहाँ पर मिलने वाले हैं। आपको डाउनलोड करना है Root Application को। यहाँ पर जो फीचर्स मिलने वाला है, अगर आपको किसी भी प्रकार का डाउट होता है तो आप अपने डाउट को पूछ सकते हैं। प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस कराए जाएंगे, ट्रिक्स कराई जाएगी और 5 दिन आपका सेशन चलेगा, मंडे टू फ्राइडे, दोनों मीडियम हिंदी और इंग्लिश मीडियम में। डाउनलोड कीजिए Root Application, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। यह योजना किस कंपनी के द्वारा चलाई जा रही है? तो यह योजना बीमा कंपनी, क्या नाम है इसका? ओरिएंटल इंश्योरेंस, इसके द्वारा एग्जीक्यूट की जा रही है। चलिए मित्रों, चलते हैं सेवेंथ इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स की ओर। हाल ही में वैज्ञानिकों ने दुनिया के सबसे बड़े जीवाणु की खोज कहां पर की है, जो बिना किसी यंत्र के सिर्फ आंखों से देखा जा सकता है?
Where have scientist discovered the world's largest bacterium which can only be seen with the eyes without any instrument? तो इसका सही उत्तर है Caribbean mangrove swamp. Caribbean mangrove swamp में देखा गया सबसे बड़ा जीवाणु जो बिना किसी यंत्र के सिर्फ आंखों से देखा जा सकता है। दोस्तों इस बैक्टीरिया का जो आकार है, जो इसका शेप है, लगभग एक मानव पलक के आकार के जैसा ही देखने को मिलता है। यहाँ पे बात हमने बैक्टीरिया की की है तो बैक्टीरिया से रिलेटेड इंपॉर्टेंट साइंस क्वेश्चन को भी कवर कर लेते हैं। जो बैक्टीरिया है यह एक एक कोशिकी जीव है। इसका ये मतलब होता है यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म है। अब ये यूनिसेलुलर क्या होता है दोस्तों? हम सभी मल्टी सेलुलर है, यानी हम बहुत सारी कोशिकाओं से मिलकर बने हैं। कोशिका क्या है फ्रेंड्स? कोशिका हमारे शरीर की संरचनात्मक और कार्यात्मक इकाई है। Cell is the structural and functional unit of any living organism. Bacteria की खोज सबसे पहले किसने की थी, कब की थी? तो बैक्टीरिया की सबसे पहले खोज 1676 में डच वैज्ञानिक, क्या नाम था इनका, एंटनी वॉन ल्यूवेनहॉक ने की थी। दोस्तों बहुत सारे प्रश्न पूछ लिए जाते हैं जीवाणु से होने वाले रोगों के बारे में, तो आइए देखते हैं। सबसे पहला रोग है प्लेग। तो प्लेग जो है फ्रेंड्स जीवाणु से होता है, बैक्टीरिया से होता है। लेकिन आपसे पूछा जाए किस बैक्टीरिया से होता है, तो देखिए बैक्टीरिया है बेसिलस पेस्टिस। अगला है फ्रेंड्स पीलिया या फिर हेपेटाइटिस, हम इसे दोनों बोल सकते हैं, पीलिया भी बोल सकते हैं, इसे हेपेटाइटिस भी बोल सकते हैं। ये हमारे लीवर को प्रभावित करता है, हमारे यकृत को प्रभावित करता है। तो ये कैसे होता है? लेप्टोस्पायरा जीवाणु की वजह से। नेक्स्ट है फ्रेंड्स तपेदिक, इसे हम ट्यूबरक्लोसिस कहते हैं। ये हमारे लंग्स को इन्फेक्ट करता है, हमारे लंग्स को प्रभावित करता है। दोस्तों खांसने में खून की उल्टी भी होती है, खून आता है बलगम के साथ। तो ये बैक्टीरिया कौन सा है? Mycobacterium tuberculosis. Next है फ्रेंड्स हैजा। हैजा को हम कहते हैं कोलरा। कौन सा बैक्टीरिया कोलरा करता है? Vibrio cholera. दोस्तों प्रदूषित जल, प्रदूषित भोजन करने से हमें हैजा होता है, कॉलरा होता है। अगला महत्वपूर्ण प्रश्न आप सभी के सामने रहा, साओ जाओ फेस्टिवल 2022 किस राज्य में मनाया गया? तो साओ जाओ फेस्टिवल 2022 गोवा राज्य में मनाया गया। कहां पर मनाया गया? गोवा राज्य पे मनाया गया। ये किसको, ये फेस्टिवल किसके लिए डेडिकेटेड है? तो ये फेस्टिवल डेडिकेटेड है सेंट जॉन the Baptist को। साओ जोआओ जो है इन्हें सेंट जॉन the Baptist भी कहते हैं। फेस्टिवल कब मनाया जाता है? मानसून की शुरुआत पर ही मनाया जाता है। बारिश का आनंद लेने और पानी में कूद कर मजा लेने से पहले लोग वहां पेय पदार्थ, इसका क्या नाम है, फेनी, फेनी का ये आनंद लेते हैं। दोस्तों यहाँ पे गोवा की बात आ रही है तो ये गोवा से रिलेटेड इंपॉर्टेंट जीके को भी कवर कर लेते हैं। देखिए गोवा की स्थापना कब हुई है? 30 मई 1987 को गोवा की स्थापना हुई। गोवा की कैपिटल क्या है? तो गोवा की कैपिटल है पणजी। क्या है? पणजी।
गोवा की राजकीय भाषा क्या है? तो गोवा की राजकीय भाषा है कोंकणी। ध्यान रखिएगा सभी इंपॉर्टेंट पॉइंट को। देखिए, गोवा के सबसे पहले मुख्यमंत्री का क्या नाम था? श्री प्रताप सिंह राणे। क्या नाम है? श्री प्रताप सिंह राणे। गोवा के प्रेजेंट में मुख्यमंत्री कौन है? प्रमोद सावंत जी। गोवा के सबसे पहले राज्यपाल कौन थे? श्री गोपाल सिंह जी। गोवा का राजकीय पशु कौन सा है? तो गोवा का राजकीय पशु है गौर। क्या नाम है इसका? गौर। गोवा का राजकीय पेड़ है मत्ती। गोवा का राजकीय पक्षी क्या है फ्रेंड्स? बुलबुल है। गोवा का सबसे बड़ा नगर है वास्को डी गामा। दोस्तों, गोवा की सीमाओं को देख लेते हैं तो ये भी पूछ लिया जाता है। तो गोवा की जो सीमा है यहाँ पर कर्नाटक से लगती है, ऊपर महाराष्ट्र से। दो राज्यों के साथ गोवा की सीमा स्पर्श करती है। गोवा में जिलों की संख्या कितनी है? गोवा में दो जिले हैं और गोवा में लोकसभा सीटें भी दो हैं। यहाँ पर राज्यसभा सीटें कितनी? एक। चलिए दोस्तों, चलते हैं अगले महत्वपूर्ण प्रश्न की ओर। हर साल अंतर्राष्ट्रीय नाविक दिवस कब मनाया जाता है? When is International Sailor Day celebrated every year? तो इंटरनेशनल सेलर डे हर साल 25 जून को मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? 25 जून को। तो देखिए इसकी थीम क्या है, यह भी पूछा जा सकता है। Your voyage then and now, share your journey. दोस्तों, इसका मकसद क्या है? तो ये वैश्विक व्यापार और अर्थव्यवस्था, ग्लोबल बिजनेस एंड इकोनॉमी में जो नाविक हैं, जो सेलर्स हैं, उनके योगदान के बारे में, उनके योगदान का सम्मान करने के लिए ये मनाया जाता है। दोस्तों, सेलर कौन होते हैं? ऐसे व्यक्ति को सेलर कहते हैं जो मैरीन इंडस्ट्री से जुड़े होते हैं, समुद्री उद्योग में कार्य करते हैं। समुद्री उद्योग में क्या-क्या शामिल होता है? शिपिंग, मछली पकड़ना और बहुत सारी अदर इंपॉर्टेंट ओशनिक एक्टिविटीज इसमें शामिल होती है। दोस्तों, यहाँ पर हमने दिवस की बात की है तो आइए जून महीने के इंपॉर्टेंट दिवस का रिवीजन कर लेते हैं। देखिए, 1 जून को कौन सा दिवस मनाया जाता है? वर्ल्ड मिल्क डे, विश्व दुग्ध दिवस मनाया जाता है। 2 जून को कौन सा दिन मनाया जाता है? तो 2 जून को मनाया जाता है तेलंगाना दिवस। 2 जून 2014 को तेलंगाना की स्थापना हुई थी। 3 जून को कौन सा डे मनाया जाता है? तो 3 जून को मनाया जाता है वर्ल्ड साइकिल डे, विश्व साइकिल दिवस। देखिए नेक्स्ट है फ्रेंड्स 5 जून, तो 5 जून को मनाया जाता है वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे, विश्व पर्यावरण दिवस। 7 जून को मनाया जाता है विश्व खाद्य सुरक्षा दिवस। 8 जून को मनाया जाता है मस्तिष्क ट्यूमर दिवस। चलिए दोस्तों, चलते हैं आज के आखिरी महत्वपूर्ण प्रश्न की ओर। रॉ के प्रमुख सामंत गोयल का कार्यकाल कितने साल के लिए बढ़ा दिया गया है? For how many years the tenure of RAW chief Samant Goel has been extended. देखिए फ्रेंड्स, रॉ के जो प्रमुख है सामंत गोयल, इनका कार्यकाल एक साल के लिए बढ़ाया गया है। रॉ का फुल फॉर्म क्या है फ्रेंड्स? तो इसका फुल फॉर्म है रिसर्च एंड एनालिसिस विंग।
दोस्तों, कैसी एजेंसी है? यह एजेंसी विदेशों में काम करने वाली खुफिया एजेंसी है। रॉ चीफ सामंत गोयल 1984 बैच के पंजाब कैडर के आईपीएस ऑफिसर हैं। दोस्तों, इनका जो कार्यकाल है जून 2022 में खत्म हो रहा है। देखिए दोस्तों, अब ये 30 जून 2023 तक इस पद पर बने रहेंगे। यहाँ पे रॉ की बात आ रही है तो रॉ की स्थापना कब हुई है? देखिए 1968 में रॉ की स्थापना हुई है। इसका हेडक्वार्टर कहां पर है? न्यू दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर है। देखिए फ्रेंड्स, करंट अफेयर्स की रसमलाई आ गई, यानी 2021 के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स को मैं आपके लिए डिस्कस करूंगा। हाल ही में किस देश ने दुनिया की पहली डुअल मोड व्हीकल सर्विस को शुरुआत किया है? तो दोस्तों, इस देश का नाम है जापान। झांसी रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर क्या रख दिया गया है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो दोस्तों, इसका नाम बदलकर वीरांगना लक्ष्मीबाई रेलवे स्टेशन किया गया है। पीटा इंडिया ने किसे पर्सन ऑफ द ईयर 2021 के रूप में चुना है? तो दोस्तों, इनका नाम है आलिया भट्ट। वर्ष 2021 के सुशासन सूचकांक में किस राज्य को सबसे पहला स्थान मिला है? तो दोस्तों, ये राज्य है गुजरात। मैं आपको बता दूं, हर साल सुशासन दिवस कब मनाया जाता है? तो हर साल 25 दिसंबर को अटल बिहारी वाजपेयी, जो कि भारत के पूर्व प्रधानमंत्री थे, इनकी याद में सुशासन दिवस मनाया जाता है। हाल ही में किस देश के पूर्व क्रिकेटर रे इलिंगवर्थ का 89 उम्र में निधन हो गया है? तो दोस्तों, 89 वर्ष की उम्र में निधन हुआ है। ये इंग्लैंड के प्लेयर थे। चलिए दोस्तों, 27 जून 2022 के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स का रिवीजन भी कर लेते हैं। तो पहला प्रश्न आप सभी के सामने रहा, एनआईए नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी के नए महानिदेशक कौन बनाए गए हैं? तो इनका क्या नाम है? दिनकर गुप्ता। केंद्र सरकार ने इंटेलिजेंस ब्यूरो का प्रमुख किसे नियुक्त किया गया है? तो दोस्तों, इनका नाम है तपन कुमार डेका। मैंने आप लोगों को ट्रिक बताई थी दोनों नाम याद करने की, तो आशा है कि आपको ये ट्रिक याद होगी। भारत में पहली बार मूंगा की चार नई प्रजातियां कहां पर पाई गई हैं? अंडमान निकोबार द्वीप समूह में। हाल ही में प्रधानमंत्री मोदी जी जी सेवन सम्मेलन में भाग लेने के लिए किस देश की यात्रा पर गए? इसका सही उत्तर है जर्मनी। बाजरा पर राष्ट्रीय सम्मेलन का उद्घाटन किसने किया है? प्रहलाद सिंह पटेल ने। हाल ही में जारी की गई फीफा विश्व रैंकिंग में भारतीय फुटबॉल टीम को 104 स्थान मिला है। नीति आयोग के नए सीईओ कौन बनाए गए हैं? तो इनका क्या नाम है? दोस्तों, इनका नाम है परमेश्वरन अय्यर। देखिए फ्रेंड्स, देखिए फ्रेंड्स, परमेश्वरन को बोलने पर ईश्वर का नाम आ रहा है और ईश्वर ही तो सारी नीतियां बनाता है, ईश्वर ही तो सारी नीतियां बनाता है, सारी पॉलिसी बनाता है, समझ गए आप? तो नीति आयोग के सीईओ कौन है? परमेश्वरन अय्यर। रणजी ट्रॉफी 2021-22 का खिताब पहली बार किस टीम ने जीता है? तो दोस्तों, इसे जीता है मध्य प्रदेश टीम ने। मध्य प्रदेश टीम ने मुंबई को हराया है, जो कि 41 बार की चैंपियन रह चुकी है। नाइन्थ इंपॉर्टेंट रिवीजन क्वेश्चन है रहा, हरियाणा सरकार के द्वारा कितने खिलाड़ियों को भीम पुरस्कार सम्मानित किया गया? तो इसका सही उत्तर है 52।
दोस्तों, अब आपसे मैं क्वेश्चन करूंगा जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स पर देना है। तो प्रश्न ये रहा, रवांडा किस कॉन्टिनेंट में है? आपको इसका उत्तर कमेंट बॉक्स पर देना है। डियर स्टूडेंट्स, ये था 27 जून के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स का रिवीजन। हमने Daily Current Affairs में 28 जून के करंट अफेयर्स को भी पढ़ लिया है। आशा करता हूं कि आपको सेशन पसंद आया होगा। फॉलो कीजिए Crazy GkTrick को डिफरेंट सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। देखिए फ्रेंड्स, पहली बार हमारे चैनल पर आए तो don't forget to subscribe and press the bell icon button. Keep liking, keep sharing your channel Crazy GK Trick. Thank you friends.